हाई आज के वीडियो में हम कॉष्टम API प्लगिंग डेवल्व्मेंट करेंगे तो वर्डप्रेस में कस्टम API डेवल्व्मेंट का क्या यूज है और कस्टम API पोश्मेन में कैसे यूज किया जाता है तो 99% एक वेश्चन आपको इंटर्वी में पुछा जाता है कि वर्डपे डौट वर्डप्रेस ओर जी पर आओगे तो यहां पर आपको सारा उसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो चलो हम अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो और वीडियो का लाइक और सब्सक्राइब कर दिजिए तो यहां पर है का मतलब होता है कि री इप्रेजैटेटर्ट अ गूर्भ एंटर्फेज तो एन एपिए is a application अपलिक म क्या अपलिकाश tubing इंतर्फेश अ रेडियो ऑन इपह रॉन एप सेंद एप्रेसंद स्टार्ट शीरेसटर्फेटर्स बिंट इसा कहता है कि जो आता है वो एक जैसन डेटा फॉर्मेट में हमको प्रोएट करता है यह जो कोड आता है एकदम लाइट वेट होता है और हम इजी से उसको रिडेबल कर सकते है वैन्यों रिक्वेस्स गुदें फ्रम देशन गाय्ट में जैसन डेटा अता हुआ हमारा जैशन फॉर्म में रीकास जैसन डेटा है सभी प्रोग्रामिंग लेंगज में हम उसे यही से यूसकर सकते है developers can build WordPress application in the client side JavaScript as mobile apps desktop app and command line tools developer API use mobile use use कर सकता है desktop view में कैसे use कर सकते है तो उसके बारे में हूँ step by step plugging development करेंगे और इस plugging में हम जो API create करेंगे वो simple API create करेंगे जैसे कि है create करना है post करना है delete करना है और list करना है तो अभी जो हम development करेंगे as simple करेंगे no UI no form no design as a simple backend में हम उसको API को यहां पर display करेंगे और second चीज है हमारी यहां पर postman क्या ही होता है तो postman के बारे में हम जान ले दे पोश्मेंट यह होता है कि postman is an application that's allowed the testing of the wave API postman एक API test करने का platform है जिसके उपर हम API को use कर सकते है और उसको run कर सकते है the software was created in the 2012 by Abhinav, Astana and Anki, Swapti, Zabhida, Scanner, Bangalore in order solve the API test sharing problem करेंगे तो चरह हम वीडियो अभी स्टाइट करते हैं तो सबसे पहले हम यहां पर यहां पर यहां पर हमें सेट अप कर दिया है बैकेंड तो यहां पर अभी हम plugging development करेंगे तो plugging development करेंगे यह अभी हमारी directory structure है यह directory structure में हमें folder create किया है WP crude API इसके अंदर हम एक folder create करेंगे content में जाके plugging में जाके तो उसके पहले अभी हमने एक flow chart किया है कि अभी जो हम plugging development करेंगे तो एक flow chart से करेंगे क्योंकि अभी इस tutorial में हम जो भी plugging development करते हैं तो एक प्लान लेके चलते उसी प्लान से हम यहां पर plugging development करते हैं यहां पर भी मैंने तो future of plugging में क्या है कि API simple create, read, update, delete and API, no fronted, no form, no UI, it is a just standard API that will manage retry the list of events मतलब यह जो अभी मैंने पहले आपको discuss किया था कि इस API में हम create करेंगे, read करेंगे, update करेंगे और delete करेंगे no fronted, no forms and no API तब सबसे पहले अभी जो हम API create करेंगे और just हम इसके अंदर सिखेंगे कि हम API का use कैसे कर सकते हैं पहले तो वह जानेंगे उसके बाद हम big project पे API को हम work करेंगे तो फिर उसके बाद है कि wordpress rest API get or post action URL तो अभी हम जो wordpress में rest API create करेंगे get or post action से use करेंगे then an event will have the title start time, date time, end time and description तो अभी जो हम the post API create करेंगे तो हम एक event post type के base पे development करेंगे तो उसके अंदर end point क्या होगा event create, event update, event list, event delete, event show id but feel free to change the sense तो यहाँ पे जो आप देख रहें कि end point क्या होता है API में तो ओ भी हम उसके बारे में सिखेंगे कि end point कैसे create किया जाता है update कैसे create किया जाता है API को list कैसे लाया जाता है और उसके id के base पे response कैसे लाया जाता है तो यहाँ पे हम अभी folder structure में आते हैं पहले यहाँ पे हमारा directory structure है यहाँ पे अभी हम एक folder create करेंगे event API यहाँ पे मैंने folder create किया folder का नाम में दे रहा हूँ यहाँ यहाँ पे event API उसके बाद मेरे को एक file create करनी होगी यहाँ पे file का name मैं same देता हूँ event API event-api यहाँ पे मैं जो पोड है वह अभी यहां से में रिम कर देता हूँ अभी मैंने अल्डेडी विजियर स्टूडियो में यहाँ पे मैंने directory open कर दी है same project की तो यही से हम edit update दिलेट कर देते तो यहाँ पे मैंने किया था event API फॉल्डर और यहाँ पे मैंने PHP फाइल भी create की थी यहाँ पे भी development करते हैं तो सबसे पहले अभी हम plugging ट्राइ करते की plugging कैसे development करते है small plugging API का plugging create करना है तो इसके लिए हम यहाँ पे comment में add करेंगे कमेंड में लिखेंगे plugging नेम कमेंड में लिखना है कमेंड में आएगा plugging नेम कॉलंग plugging का नेम है event API नेक्स्ट है plugging URL लगिंग URL उसके बाद है description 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 में है event crude API नेक्स्ट है plugging का वर्जन आप जो भी plugging development कर रहे हो तो उसका यहाँ पे वर्जन आएगा उसके बाद है author name आप जो plugin create कर रहे हो का यह plugin का author कौन है तो यहाँ पे मेरा नाइम लिख देता हुए शेलेश के दिए नेक्स्ट यह author URI का मतलब यह होता है कि आप तो प्लगिंग तो डेवलप कर रहे हैं लेकिन आपकी जो वेबसाइट होती है वेबसाइट कुन से वेबसाइट पर आपने पोश्ट किया तो उसका यहाँ पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर मैंने ब्लैंक छोड़ा है नेक्स्ट आएगा मेरा लाइसंस आप जो प्लगिंग जो नाम यहां टैक्स डॉमेंड ए थीम यह लिए और फ्लगिंग लिए उसकाव पर यहां पर मैंब एड कर देता हूं कि ऐपी ओके तो पहले से हम चेक कर लेएब कि यहां पर हमारा स्पेलिंग दे मिस्टेक्ट नहीं है अória अधर अधिया में प्लगिं प्रॉपर है डिस्क्रिप्शन है तो डिस्क्रिप्शन का नाम है अमारा इवेंट कूड एपिए वर्जा ने अमारा 0.1 ऑथर ने में शैलेज गजरे ऑथर यूरा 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 नहीं है लाइसंस मैंने अभी डाला यहां पे जीपीर टू और टैक्स डॉमेंड में हां पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टे के स्कास पेलिंग मिस्टेग रेक्ट्सू जर्ट कर दें तो यहां पे मैंने अभी प्लाइग एपिए कपा फालडर क्रेट की है और इक फाइल जार्ले तो अप घुक्र हैं यहां पे»iyeंद में रिफ्रेश करके चैक कर लेज़ों ऑं रेमेंट क्लोज कि Аboy ऩर्फ्रेश करता हूं एक लगिंग डिरेटर्यों में जाता हूँ और यहां पे मेरा प्लग डे स्पी आई है औरको रेक्टीवेट देधियों हो गया है तो अभी अंदर हम क्या करेंगे अभी हमारा जो कहने का तरीक है तो पहले हमें comment में लिखना होता है कि plugin का नम क्या है, plugin URL क्या है, description क्या है, version कौन सा है, author name क्या है, author URL क्या है, license क्या है, text domain क्या है, उसके इसाब से हमें यहां पर follow करना पड़ता है, next है, हम एक function create करेंगे, define करके, define में हम plugin का path add करेंगी, क्योंकि हमें कई सारी फाइल यहां पर हमें callback करना है, तो उसके लिए हम यहां पर एक function create करेंगे, एक path create करेंगे, event, API, plugin, uri, function name में अमरा plugging, function name में अमरा plugging directory, uri path, function, underscore directory, इसके अंदर round bracket में आएगा, files, और last में semi-column close, यहां पर मैंने define कर दिया है path, उसके बाद मेनों को यहां पर एक function में create करूँगा, if, add action यूज़ करूँगा, उसके पहले, add underscore actions, कुन सा action यूज़ करना है, हमें plugging loaded करना है, तो यहां पर मैं plugins loaded एक action create करूँगा, plugging loaded action क्या करता है, कि जब आपका plugging reload होता है, activate होता है, तब आपका यह function यह वो callback होता है, तो यहां पर मैंने function create किया है, plugins loaded, और उसके अंदर में function create कर रहा हूँ, plugin API, plugin API, plugin load functions, यहां पर मैं function create किया, event, यहां पर एक curly bracket, उसके बार हम directory structure में जाते हैं, तो यहां पर हम चार post create करेंगे, यहां पर पहले हम एक create कर रहा हूँ, folder INC, INC folder में create करूँगा, file, तो first file मेरे रहेगी, यहां पर event post API, event delete API, event get API, event update API, हम total 4 API create करेंगे, तो first है मेरे event post API, next है, event delete API, event dash delete API, यहां पर copy name है, उसको यहां से हम लीवू कर देगे, इसके बाद है, next, get API, event get API, and next है हमारा event update API, folder यह जो है, हमारा file का मेरे, यहां पर है, event update API, तो first अभी create करेंगे, हम get API के उपर work करेंगे, तो यहां पर मैं अभी open किया, इसके फोल्डर, यह हमारा get API folder है, लेकिन उसके पहले जो existing content दा, उसको मैंने delete कर दिया है, event API में आते, यहां पर हम वो file को callback करते, जिसके उपर अभी वर्क करना है, तो अभी हम work करेंगे, event get API, तो यहां पर file को पहले callback कर लेते, require once, यहां पर हमने जो directory path assign किया, वो आएगा हमारा event API plugin director dot folder का नहीं में, हमारा inc folder के अंदर हम सारी file है रखी है, तो यहां पर आएगा inc folder, इसके बाद आएगा event get API dot php file, अभी हमने क्या किया कि event get API dot php file create की, और अभी हमें वापस से एक file create करना है, postman के लिए, post type के लिए, तो यहां पर मैं एक नहा फाइल create करूँगा, register post type के लिए, यहां पर मैं file का name देता हूँ, event post type, यह file है, यह file में हम post type create करेंगे, event की पहले, यहां पर हम पहले event की post type create कर लेते, और यहां पर callback भी कर देते हैं, plugging file के अंदर, उसको उपपर add करते, तो हमारा फाइल का name इवेंट, event post type.php file, अभी हमने क्या किया है, कि event post type जो file है, वो बार रखी है, यहां पर मैं यह direct कर देता हूँ, content, यहां हमारी main debugging file हो गई, यहां हमारे get API फाइल हो गई, और यहां पर हम अभी register करेंगे API, सबसे पहले हम यहां पर post type add करेंगे, event की register post type add करेंगे, register post type add करने के लिए हमें एक book यूज़ करना है, add action, add action के अंदर हम init function यूज़ करेंगे, init functions, init function के अंदर API यूज़ करने के लिए, register rest route करके function यूज़ करना होता है, यहां पर हम type करते हैं फंक्शन, register, register underscore, rest routes करके function यूज़ करना है, यहां पर हमें add करना है, plugging का url, यानि की हमें यहां पर add करना है, API का url, plugging API का url आएगा यहां पर हमारा, event, API, API version है, v1, API version हो गया, comma, space, यहां पर हम post type create करेंगे, event है हमारा post type है, यहां पर slash create, sorry, अभी जो हमें जो code किया है, वो event post type में किया है, तो यह code हमें यहां पर get में करना था, यहां पर मैं get में add कर दिया, post type के लिए हमें यहां पर code करना है, wp-init function था, वो अमारा proper था, लेकिन उसके अंदर हमें एक error create करना था, ओके, no problem, तो यहां पर मैंने already किया है, init function, function का नहीं है, हमारा event API post type callback, event, event API post callback, यह हमारा function का नहीं हो गया, उसके नहीं चे हम नया function create कर दे, event copy event API post callback, यह हमारा function का नहीं हो गया, उसके अंदर हमें argument create कर दे, आर्क्स इक्वल टू एरिं, एरिं के अंदर पैरामीटर पास करते हैं, सिंगल इन्वेटेड में आएगा, पॉब्लीक, एरिं, ट्रू, नेक्स्ट है मेरा लेबल ने, लेबल वर्ल्टू आएगा, यह मेरा push type का title है, इवेंट, उसके बाद आएगा, इवेंट API, यह मेरा tax domain हो गया, जो मैंने आपको, plugin main file में दिया था, यहाँ पर saving column, यहाँ पर add करते हैं, support, support के लिए हमें, backend में कौन सी field add करना है, support के लिए, स्टार्ट टाइम और स्टार्ट एंड टाइम के लिए, हमें custom field के जरूर है, इसके लिए हम यहाँ पर callback करेंगे, array format में, custom field, semi column, sorry, comma, support में क्या आएगा, आएगा, and editor आएगा, यहाँ पर editor आएगे, यहाँ पर आप देख रहे होगे, कि यहाँ पर एक error है, तो वो error हम यहाँ पर solve करते ही, यहाँ पर मैंने semi column दे रखा है, इसकी वज़े से error होगया, next यहाँ पर semi column नहीं आएगा, square bracket के बाद, इसके बाद आएगा नीचे semi column, अभी हमें post type क्रिएट करने के लिए, हम कुन सा function use करते हैं, तो register post type function हमें use करना होता है, register post types, जिसके अंदर हमारी post type हम create करेंगे event, और यहाँ पर argument pass करेंगे, arcs, यहाँ पर semi column, यह हमारी अभी हो गई, post type create register के लिए, उसके बाद अभी हम work करेंगे, event get API के उपर, अभी हम type करेंगे event get API के लिए, तो यहाँ पर मैंने add किया है, add action, init function, ओके यह proper है, event API यह plugging, API URL इसके बाद अमारा वर्जन आएगा, next अमारा post type का event name आएगा, और यहाँ से हम create, यहाँ से delete करते हैं, उसके बाद, यहाँ पर slash आएगा हमारा, slash, slash, array, array के अंदर, single inverted में आएगी, हमारी method कोन से आएगी, हमें get करना है, तो उसके लिए, हम यहाँ पर use करेंगे, get method यूप करेंगे, आँमा, उसके बाद, fallback क्या करना है, fallback में आएगा, हमारा function name, fallback, array functions, fallback में हैगा, हमारा event, API, get, fallback, यह हमारा callback function हो गया, यहाँ पर error है, यह error हम solve कर देते हैं, यहाँ पर last में error है, कौन सी error है, यहाँ पर semi column हम भूल गया है, और square bracket भी यहाँ पर, sorry round bracket भी यहाँ पर भूल गया है, तो अभी जो हमने, जो create किया है, वो get करने के लिए, API में रेजिस्टर किया है, उसके बाद हम क्या करेंगे last में, इसका function मैंने जो create किया है, तो यहाँ पर एक function create करेंगे, और event API callback function है, उसी का हमें एक function create करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर function आएगा, उसके बाद यहाँ पर मैं एक dollar में post assign करता हूँ, post is equal to get underscore post, get underscore quotes में आएगा हमारा square bracket में, post types, post type आएगा, post type का name आएगा हमारा यहाँ पर, event, single invented में आएगा event, post status कुन सा आएगा हमारा, post status में आएगा हमारा publish, post status में आएगा हमारा publish, यानि कि यहाँ पर हम जो भी अब data करेंगे, वो publish की data आना चीए, इसकी वज़ा से हम यहाँ पर add करेंगे, publish, semicolumn, इसको proper format कर रहेते हैं, एक बाद, यहाँ पर हम अभी चेट करते हैं, if count, if count, dollar post, dollar post, greater than zero, square bracket, यहाँ पर हम अभी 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 कर दे, response, response, square bracket, status, equal to 200, next, next हमारा सक्सेज, next हमारा आएगा, सक्सेज आएगा, data आएगा, यहाँ पर हमारा आएगा, सक्सेज, फेरे, इसके बाद आएगा, हमारा यहाँ पर data, data में हम argument पास करेंगे, posts, semicolumn, if के बाद, यहाँ पर आएगा, else, conditions, else condition में, same copy करेंगी, यह वाला data, यहाँ पर success में देख रहोगी, यहाँ पर हमें पास करना है, values की, true करना है, यहाँ पर हम true add कर दे, next, copy कर दे, यहाँ पर paste कर दे, यहाँ पर false कर दे, success, जो count की उपर, जो value होगी, हमारी, तो यह true होगा, अगर नहीं होगा, तो यहाँ पर false होगा, यहाँ पर extra add, ज़दी हम देख देख कर देते हैं, और यहाँ पर data में, हम response pass करेंगे, no post, no post, semicolumn, तो अभी मैंने जो create किया है, वो event get करने के लिए, तो अभी हम back end में जाते हैं, यहाँ पर refresh कर दे, refresh करने के बाद, यहाँ पर हम चेक कर लेते, तो यहाँ पर हमारी अभी register नहीं हुई है, यह post, तो पहले चेक कर लेते कि error क्या है, इसके अंदर, यहाँ पर है event, post type है हमारी, event, public true, register post, register post type है, यहाँ पर, पहले फाइल चेक कर लेते, उसके अंदर हमें फाइल कॉल किया है, फाइल है हमारी event, post type, यह directory path है मेरा, तो यहाँ पर मैं चेक कर रहा हूँ function, तो यहाँ पर है event public API, event register post type, name the proper है, function name भी proper है, तो एक बार मैं window को refresh करता हूँ, ओके यहाँ पर आ गया है event post, अभी हम यहाँ पर dummy data add करते, event one, यहाँ पर publish, event one, update, next event, छे साथ हम यहाँ पर dummy data add करते, और चेक करते, API में, यहाँ पर है event three, publish, यहाँ पर है event, event four, four, यहाँ पर मैंने सारे publish तो कर दिये, लेकिन उसके description डलना हम भूल गए, तो यहाँ पर हम description add कर देते, यहाँ पर total चार पोस्ट है, तो चारो चार पोस्ट की हम यहाँ पर पहले description add कर देते, this is a event, descriptions, update, उसके बार है event one के लिए, this is a descriptions, यहाँ पर event three के लिए, this is a descriptions, event two के लिए, this is a description, यहाँ पर मैंने चारो चार description add कर दिया है, अभी हम पोस्ट में चेक करते हैं, पोस्ट में हमें यही वर्टपेस का डेटा हमें पोस्ट में गैट करना है, तो हमारी API का नेम है, API का नेम है हमारा event API version one और event, और हमारा method है get, यहाँ पर हम चेक करते हैं, यहाँ पर पहले request सेट करते हैं, get, हमारा URL structure है, localhost, WP crude API, WP crude API slash, event API version, यहाँ पर add करना है, event API version one, slash, event आएगा, यहाँ पर event और यहाँ पर data को send तरोगे, यहाँ पर आप देख रहे हों कि में यहाँ पर send है लेकिन यहाँ पर data नहीं है, तो अभी हम एक बार फाइल में जाके चेक कर लेते क्या इश्यू ही है, event 4 है, उसके बार इवेंट 3 है, next है event 2 है, और यहाँ पर है event 1 है, तो इसी तरह से हम जो rest API का data वर्डप्रेस का वो हमें post API में इसी तरह से हम उसको get कर सकते, यहाँ पर आप देख रहेगी, यहाँ पर preview है, यहाँ पर row है, यहाँ पर जेसन format में आ रहा है, यहाँ पर pretty format में आ रहा है, तो ओके तो यह वीडियो आपको पसंद आए, तो वीडियो को like करो, subscribe करो, और मिलते हैं next video में,